अगला टॉपिक है ये पीएल APPROPRIATION है क्या। आओ जरा बच्चा पार्टी मेरे साथ साथ एक फॉर्मेट बनाओ, सभी के सभी बच्चे मेरे साथ साथ एक फॉर्मेट बनाते हैं और बताते हैं ये P and L APPROPRIATION होता क्या है। PROFIT and LOSS, PROFIT and LOSS APPROPRIATION ACCOUNT। अब यहां जिस ईयर के लिए बना रहे होते हैं उस ईयर की डेट भी लिखते हैं। जैसे मतलब मान लेते हैं फॉर द ईयर एंडेड, मेरे पास जगह नहीं है, आप लिख सकते हो इसके नीचे थर्टी फर्स्ट मार्च 2024 मान लेते हैं, फॉर द ईयर एंडेड थर्टी फर्स्ट मार्च 2024। ऐसे आपको पूरी पूरी डेट लिखनी पड़ेगी। ये फॉर्मेट है, फॉर्मेट एग्जैक्टली सब बच्चों को क्लियर होना चाहिए। अब यहां पर आता है बच्चा पार्टी पर्टिकुलर्स, फिर आता है यहां पर अमाउंट, देन अगेन यहां आता है पर्टिकुलर्स और फिर आता है यहां पर अमाउंट। ये क्रेडिट साइड है बच्चा पार्टी और ये होती है डेबिट साइड। अब सबसे पहली बात, P and L APPROPRIATION ACCOUNT बनाया ही क्यों जाता है? P and L APPROPRIATION ACCOUNT हम बनाते हैं क्योंकि हमें ये PROFIT या कोई भी हिस्सा जो पार्टनर्स के बीच में शेयर करना होगा, इसलिए हमें P and L APPROPRIATION ACCOUNT बनाया जाता है। P and L APPROPRIATION ACCOUNT बनाते हैं ताकि पार्टनर्स के बीच में हम प्रॉफिट्स और उससे रिलेटेड इंफॉर्मेशंस को शेयर कर सकें। अब इनके, इनके अंदर आता क्या है, इनकी डेबिट साइड पर क्या आता है? Whatever is given to a partner, whatever is given to a partner will come on the debit side. जो भी हम पार्टनर्स को देंगे वो P and L APPROPRIATION ACCOUNT की डेबिट साइड पर आएगा। Similarly whatever is charged from a partner, whatever is charged from a partner वो आएगा क्रेडिट साइड पे। मतलब यहां पर पार्टनर संबंधित चीजों को ही रिकॉर्ड करना है, बिजनेस से रिलेटेड कोई चीज को रिकॉर्ड नहीं करना है। यहां पार्टनर्स के बीच में जो भी चीजें होती हैं उनको रिकॉर्ड किया जाएगा। मतलब अगर पार्टनर को लेट से हमें इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देना है तो टू इंटरेस्ट ऑन कैपिटल लिख देंगे और जिस जिस पार्टनर को देना है उस उस पार्टनर को दे देंगे। लेट से हमको पार्टनर से चार्ज करना है इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग, तो हम पार्टनर से इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग चार्ज कर लेंगे। हमें पार्टनर को सैलरी देनी है तो हम टू सैलरी लिख देंगे। हमें पार्टनर्स को कमीशन देना है तो यहां पर टू कमीशन दे दिया जाएगा।
क्या बात समझ में आ रही है? ये P and L APPROPRIATION ACCOUNT बेटा तभी बनाया जाता है जब किसी भी क्वेश्चन में PROFIT हो रहा हो। अगर LOSS हो रहा होगा तो P and L APPROPRIATION ACCOUNT नहीं बनाया जाएगा, P and L ACCOUNT ही बनाया जाता है। P and L ACCOUNT कौन सा अकाउंट होता है? जो क्लास 11th में आप पढ़कर आ रहे हैं फाइनल ACCOUNTS के चैप्टर में। हाउएवर जहां पे जरूरत पड़ेगी मैं वो भी आपको बनाकर सिखाऊंगा, कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है। एकदम हर एक चीज आंखों के रास्ते दिल में उतर रही है। तो अगर क्वेश्चन में हमको PROFIT दे रखा है तो हम यहां लिखते हैं बाय PROFIT AND LOSS। हर क्वेश्चन में आपको कुछ ना कुछ PROFIT दिया होगा, उसके हिसाब से आपको क्वेश्चन को स्टार्ट करना है। मैंने एक चीज बताई कि P and L APPROPRIATION ACCOUNT में whatever is given to a partner and whatever is charged from a partner will be recorded. इसके अलावा एक चीज और को रिकॉर्ड किया जाता है। कभी-कभी क्वेश्चन में बोला जाएगा कि हमें कुछ PROFIT का हिस्सा रिजर्व में ट्रांसफर करना है, मतलब transfer to reserve will also be recorded here. अगर क्वेश्चन में बोल रखा है कि PROFIT का कुछ हिस्सा हमें रिजर्व में ट्रांसफर करना है, उसको भी रिकॉर्ड करते हैं P and L APPROPRIATION ACCOUNT के अंदर। एकदम अच्छे से समझ में आ रहा है। फिर बाद में हम क्या करेंगे, फिर बाद में हम लोग बचा हुआ PROFIT पार्टनर्स को दे देंगे। To PROFIT T oblique T मतलब ट्रांसफर टू जो भी पार्टनर्स है, ए बी पार्टनर्स है, उनके रेशियो में पार्टनर्स के बीच में डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाएगा। मैं थोड़ा साइड हो जाता हूं, किसी को स्क्रीनशॉट लेना है तो वो ले सकता है, किसी को नोट करना है बाबू तो आप आराम से नोट कर सकते हो, कोई दिक्कत, कोई परेशानी, कोई टेंशन नहीं होनी चाहिए। सब बच्चों को समझ में आ गया, कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है। एक एक पॉइंट समझ में आया है, हमने कैसे कैसे लिखा। अब साथ में अगर हमसे कोई ये बोल दे कि इसकी जर्नल एंट्री भी बता दो साहिब, तो और मजा आ जाए। तो चलो भैया जर्नल एंट्री बनाते हैं। आपको एक एक चीज की जर्नल एंट्री भी हम इसी क्वेश्चन में सिखाते हैं। आइए जरा सिखाते हैं, इसको थोड़ा सा कर देते हैं आप छोटा, ठीक है। आओ चलो हम आपको एक एक चीज की जर्नल एंट्री बताने जा रहे हैं। ये वाला पोर्शन थोड़ा रब कर दे, नहीं रब नहीं करते, इधर लिख देते हैं। चलो यहां लिखने जा रहा हूं मैं journal entries, because journal entries आपके एग्जामिनेशन में सबसे ज्यादा पूछी जाती हैं और आपको एग्जैक्टली अच्छे से पता होना चाहिए कि जर्नल एंट्रीज कैसे पास करेंगे। सबसे पहले, सबसे पहले हमने ये PROFIT AND LOSS को यहां उतारा, इसकी जर्नल एंट्री कैसे पास होगी सोचो, सोचो। P and L APPROPRIATION ACCOUNT, excuse me, P and L APPROPRIATION ACCOUNT credit हो रहा है और ये PROFIT कहां से आया है? PROFIT AND LOSS ACCOUNT से। तो लेजर से जर्नल नहीं बना सकते हैं क्या? तो इसकी एंट्री क्या बनेगी? इसकी एंट्री बनेगी PROFIT AND LOSS ACCOUNT debit to PROFIT AND LOSS APPROPRIATION ACCOUNT। मैं थोड़ा शॉर्ट में लिख रहा हूं, समझ में आ रहा है ना? P and L app लिख दिया तो तुमको समझ में आ रहा है ना, P and L APPROPRIATION के बारे में ही हम बात करने जा रहे हैं। इसका मतलब क्या हो गया? Net PROFIT transferred.
Net PROFIT transferred. पहली एंट्री सबको क्लियर हो गई। ये PROFIT को हम P and L APPROPRIATION ACCOUNT में कैसे नोट डाउन कर रहे हैं, ये क्लियर हो गया। P and L account debit to P and L APPROPRIATION ACCOUNT. Similarly हम इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग्स की एंट्री कैसे पास कर सकते हैं, आओ जरा देखा जाए। इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग्स की एंट्री कैसे पास करेंगे बच्चा पार्टी, चलो आओ देखो। ये एंट्री क्या बन जाएगी, interest on drawings, interest on drawings account debit to P and L APPROPRIATION ACCOUNT. Clear है कि नहीं clear? To P and L APPROPRIATION ACCOUNT. बात समझ में आ रही है? हमने क्या कर लिया, interest on drawings to PL APPROPRIATION. Similarly अगली एंट्री क्या हो सकती है, PROFIT and LOSS APPROPRIATION ACCOUNT debit to interest on drawings. Clear है कि नहीं क्लियर बच्चा पार्टी? अगली एंट्री क्या बन जाएगी, PROFIT and LOSS APPROPRIATION ACCOUNT debit to interest on capital. उसकी अगली एंट्री क्या बन जाएगी, PROFIT and LOSS APPROPRIATION ACCOUNT debit to salary, PROFIT and LOSS APPROPRIATION ACCOUNT debit to commission, PROFIT and LOSS APPROPRIATION ACCOUNT debit to reserves, PROFIT and LOSS APPROPRIATION ACCOUNT debit to A to B. तो तुमको एंट्री पास करना कैसे सिखाया ये समझ में आ रहा है। अभी ओपनिंग क्या होती है, क्लोजिंग क्या होती है, वो सब डिस्कस कर लेंगे बच्चा पार्टी, बिल्कुल टेंशन लेने वाली बात नहीं। लेकिन P and L APPROPRIATION ACCOUNT के हर एक आइटम की जर्नल एंट्री कैसे बनेगी ये क्लियर हो गया है, सब बच्चों को समझ में आया। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल की एंट्री क्या हो सकती है, देखो P and L APPROPRIATION ACCOUNT क्या हो रहा है, डेबिट हो रहा है, तो इसकी एंट्री क्या बनेगी, P and L APPROPRIATION ACCOUNT debit to interest on capital. सब बच्चों को बात समझ में आ गई, ये एंट्री हमने कैसे बनाई है, एकदम क्लियर, कोई दिक्कत, कोई परेशानी, कोई मुसीबत तो नहीं। सिमिलरली क्या अगले अगले सारे आइटम्स की आप इंटरेस्ट, अ, सॉरी, सारे सारे अगले आइटम की आप एंट्रीज पास कर सकते हैं कि नहीं पास कर सकते हैं? फंबल हो गया थोड़ा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, ठीक है। बात समझ में आ रही है सभी लोग को।